मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं वाहन खरीदने के लिए अगस्त 2023 में कौन-कौन से दिन शुभ तिथियों का, शुभ मुहूर्तों का निर्माण हो रहा है, जिन जिन दिनों में हम अपने वाहन को खरीद सकते हैं। वाहन हमारा किसी भी प्रकार का हो सकता है, किसी की साइकिल भी हो सकती है, मोटरसाइकिल हो सकती है, कार, जीप, बस, ट्रक जैसी भी मशीन, ट्रैक्टर, कुछ भी हो सकता है। कोई कमर्शियल यूज के लिए खरीद सकता है, कोई अपने पर्सनल यूज के लिए खरीद सकता है। लेकिन जब भी हम वाहन खरीदते हैं तो अपनी, अपनी क्षमताओं के अनुसार काफ़ी पैसे उसमें लगाते हैं। ज़्यादातर लोग तो लोन लेकर ही वाहन खरीदते हैं। ऐसे में एक अच्छे मुहूर्त का चयन जरूर करना चाहिए हमें, क्योंकि वाहन पे हम अक्सर अपने पूरे परिवार के साथ यात्रा भी करते हैं, तो ऐसे में एक अच्छे मुहूर्त का चयन होना ही चाहिए वाहन को खरीदने के लिए। तो उन्हीं मुहूर्तों की चर्चा हम इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं, जो कि अगस्त 2023 में पड़ने वाले हैं। वाहन किस दिन खरीदें ये जानने से पहले ये जानना जरूर आवश्यक है कि किन किन परिस्थितियों में ना खरीदें, वो पहले नोट कर लीजिए। शनिवार और मंगलवार को वाहन का कोई भी मुहूर्त नहीं रहता है, उस दिन वाहन नहीं खरीदना चाहिए। राहु काल हर रोज ही छोटे काल समय के लिए आता है। जो कालखंड में राहु काल रहे उस कालखंड में वाहन का रजिस्ट्रेशन नहीं करना चाहिए, अर्थात शोरूम से निकालना नहीं चाहिए। बयाना आप कभी भी दे सकते हैं वाहन खरीदने के लिए, लेकिन जब आप शोरूम से निकालते हैं ना, तो आप उस वाहन के सही मायने में मालिक बनते हैं और उसी का मुहूर्त भी होता है। भद्रा जब जब चले यानी कि विष्टिकरण, तब तब भी वाहन नहीं खरीदना चाहिए। इसके अलावा बहुत महत्वपूर्ण है, अच्छे मुहूर्त होने के बावजूद जब आपकी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में हो तो उस दिन वाहन नहीं खरीदना चाहिए। मान लीजिए अमुक दिन बहुत ही अच्छा मुहूर्त है, लेकिन मेरी राशि से चंद्रमा उस दिन चौथे, आठवें या बारहवें भाव में है, तो सबके लिए तो अच्छा मुहूर्त है, लेकिन मेरे लिए नहीं है, मुझे उस दिन वाहन खरीदने से बचना चाहिए। इसके अलावा पंचक में भी वाहन नहीं खरीदा जाता, लेकिन इस बार इस माह में दो पंचक पड़ने वाले हैं और दोनों ही पंचक बुधवार से पड़ने वाले हैं। जो पंचक बुधवार में पड़ते हैं वो ज़्यादा प्रभावी नहीं होते हैं। फिर भी आपको मैं पंचक का बता देता हूं। पहला पंचक बुधवार 2 अगस्त 2023 से के रात्रि के दो बजकर इक्कीस मिनट से आरंभ होगा, जो कि सोमवार 7 अगस्त को सुबह के सात बजकर पचपन मिनट पर समाप्त होगा। इन दिनों में वाहन खरीदने से, से भी बचना चाहिए। वैसे भी अगस्त में 16 अगस्त तक अधिक मास चलेगा, तो अधिक मास में वाहन ऐसे भी नहीं खरीदना चाहिए। दूसरा पंचक बुधवार 30 अगस्त को दिन के दस बजकर छत्तीस मिनट से प्रारंभ होगा और ये मास के अंत तक चलेगा।
तो ये तो हो गई परिस्थितियां किनमें किनमें आपको वाहन नहीं खरीदना चाहिए। इस बार वाहन खरीदने के लिए कुल तीन मुहूर्त बन रहे हैं जो लंबे मुहूर्त हैं। कम मुहूर्त इस कारण बन रहे हैं क्योंकि आप देखेंगे 16 अगस्त तक पुरुषोत्तम मास अधिक मास रहने वाला है, जिसमें वाहन खरीदने से बचना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा जरूरी है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इन तीनों मुहूर्त की मैं आपको जानकारी दूंगा। हो सकता है आपको तीनों मुहूर्त सूट ना करें, तो घबराने की कोई बात नहीं है। इस व्हाट्सएप नंबर पे हमें संपर्क करना है। यहाँ पे आप सिर्फ एक सौ ग्यारह रुपये की दक्षिणा राशि जमा कराकर अपने लिए व्यक्तिगत तौर पर मुहूर्त निकलवा सकते हैं। आइए जान लेते हैं मुहूर्तों के बारे में। पहला मुहूर्त बनेगा सोमवार 21 अगस्त 2023 को। इस दिन तिथि क्रमशः पंचमी और षष्ठी रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः चित्रा और स्वाति रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक, अर्थात जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन इस दिन खरीद सकते हैं। बस आपको राहु काल का ध्यान रखना आवश्यक है और चंद्रमा से अपनी राशि की स्थिति का ध्यान रखना आवश्यक है। दूसरा शुभ मुहूर्त बनेगा गुरुवार 24 अगस्त 2023 को। इस दिन तिथि क्रमशः अष्टमी और नवमी रहने वाली है। नक्षत्र अनुराधा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के नौ बजकर अट्ठाईस मिनट तक, अर्थात इस दिन भी जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे वाहन आप खरीद सकते हैं। बस दो चीज का ध्यान यहाँ भी रखना है, राहु काल का और अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान रखना आवश्यक है। तीसरा और इस माह का अंतिम शुभ मुहूर्त बन रहा है गुरुवार 31 अगस्त 2023 को। हालांकि ये पंचक में है, लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी बताया बुधवार को पड़ने वाला पंचक ज्यादा प्रभावी नहीं होता है। इस दिन तिथि क्रमशः पूर्णिमा और प्रतिपदा रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः शतभिषा और पूर्व भाद्रपदा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के आठ बजकर छह मिनट तक, अर्थात यहाँ भी जब से जब तक शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं। दो चीजों का ध्यान यहाँ भी रखना है, राहु काल का और अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति का। तो ये कुल तीन मुहूर्त बताए जो कि लंबे लंबे ज्यादा समयों के लिए बन रहे हैं। इसके अलावा भी छोटे छोटे मुहूर्त बन रहे हैं जिनकी जानकारी देना एक ही वीडियो में संभव नहीं है। उसके लिए आपको इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना चाहिए। यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, व्यक्तिगत तौर पे आप वाहन खरीदने के लिए मुहूर्त निकलवा सकते हैं। तो मिलते हैं इसी तरह के अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।